Welcome to my channel Mrs L K S kitchen. आज हम Veg Khasta Paratha बनाने वाले हैं, तो आइए हम अपनी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए यहाँ पर मैंने एक कटोरी गेहूँ का आटा लिया है। इसमें दो चम्मच बेसन डालेंगे और दो चम्मच ही इसमें सूजी डालेंगे। आधा छोटी चम्मच नमक ऐड करेंगे इसमें। एक चम्मच देसी घी डाल देंगे। बारीक कटा हरा धनिया डालेंगे। मिक्स करेंगे इन सबको और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के सॉफ्ट आटा गूँथ के तैयार कर लेंगे। जैसा रोटी और परांठे के लिए हम आटा गूँथते हैं, बिल्कुल वैसा ही आटा हमें गूँथ के तैयार कर लेना है। तो आटा हमारा तैयार है। अब हम इसको ढक के 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे और अब हम अपनी स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। तो गैस पे मैंने कढ़ाई रखी है, इसमें एक बड़ा चम्मच तेल डाला है। तेल गर्म हो गया है, इसमें हम जीरा डाल देंगे। जीरा चटकते ही इसमें हम बारीक कटा अदरक डाल देंगे। एक सेकंड के लिए भून लेंगे। बारीक कटी हरी मिर्च डाल देंगे इसमें। साथ ही इसमें हम बारीक कटा हुआ एक प्याज डाल देंगे। प्याज को हम हल्का गुलाबी होने तक भून लेंगे लो फ्लेम पे ही। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे। मिक्स करेंगे और लो फ्लेम पे एक सेकंड के लिए भून लेंगे इनको। आधा छोटी चम्मच नमक ऐड किया है मैंने यहाँ पे। शिमला मिर्च डालेंगे बारीक कटी हुई और गाजर भी डाल देंगे बारीक कटी हुई। मिक्स करेंगे इनको और एक से दो मिनट के लिए लो फ्लेम पे इनको चलाते हुए भून लेंगे। अब यहाँ पे हम उबला हुआ आलू डालेंगे जिसे मैंने मैश कर लिया है। इसको भी हम मिक्स करेंगे और लो फ्लेम पे इसको भी एक मिनट के लिए भून लेंगे। अब इसमें आधा चम्मच चाट मसाला डालेंगे और आधी छोटी चम्मच इसमें गरम मसाला डालेंगे। मिक्स कर लेंगे इनको। तो स्टफिंग हमारी लगभग तैयार है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और स्टफिंग को ठंडा होने के लिए रख देंगे। आटा देख लेते हैं। आटे पे हम थोड़ा सा घी लगाएँगे ऊपर से और इसको हाथों से मसलते हुए मुलायम कर लेंगे। तो आटा भी हमारा तैयार है। स्टफिंग हमारी ठंडी हो गई है। अब हम इसमें ग्रेट किया हुआ थोड़ा सा पनीर भी ऐड करेंगे। मिक्स कर लेंगे इसको। अब स्टफिंग हमारी एकदम तैयार है। अब हम एक लोई लेंगे आटे में से इस तरीके से और इस पर सूखा आटा लगाएँगे थोड़ा सा और इसको बेल लेंगे। इसकी एक पतली रोटी बेल के तैयार कर लेंगे हम। देख सकते हैं आप, हमें इस तरीके से पतली रोटी बेल के तैयार कर लेनी है। अब इसके ऊपर हम स्टफिंग को रखेंगे।
इधर से फोल्ड करेंगे इसको और इधर से भी फोल्ड कर देंगे। मैं चौकोर आकार का परांठा बनाऊँगी, इसलिए मैं इस तरीके से इसको फोल्ड कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो गोल भी बना सकते हैं। सूखा आटा लगाएँगे थोड़ा सा और इसको हल्के हाथों से बेल लेंगे। पराठा हमारा बेल के तैयार हो गया। अब हमने गैस पे तवा रख दिया था गर्म होने के लिए। तवा गर्म हो गया। अब हम पराठे को इस पर डाल देंगे। एक मिनट तक नीचे से सेकने देंगे। अब इसको पलट देंगे। दूसरी साइड से भी इसको एक मिनट के लिए सेकने देंगे और इसको पलट देंगे। देसी घी लगाएँगे यहाँ पे, क्योंकि हम खस्ता पराठा बना रहे हैं तो मैं इसको देसी घी में ही सेक रही हूँ। आप चाहें तो किसी भी ऑयल में भी सेक सकते हैं। दूसरी साइड में भी हम घी लगा देंगे इसके। इसको दबाते हुए दोनों साइड से बढ़िया से सेक लेंगे। देखिए, हमारा खस्ता पराठा बनके तैयार है। ऐसे ही हम बाकी के पराठे भी तैयार कर लेंगे। तो देखिए, हमारे Veg Khasta Parathe बनके तैयार हैं। दही के साथ सर्व करेंगे इनको। देखिए, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं ये। देखिए, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।